नमस्कार, स्वागत है आपका Ajit Anjum जी के यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं ashok wankhede। संभवतः 2014 के बाद पहली बार दिवाली कोई मुख्यमंत्री यदि जेल के सलाखों के पीछे मनाए तो आश्चर्य नहीं होगा। कल जब पूर्व मुख्यमंत्री सिसोदिया की बेल एप्लीकेशन सर्वोच्च न्यायालय ने रिजेक्ट की, उसके बाद ed के हौसले बुलंद हुए और तुरंत शाम तक ed ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को समन्स भेजा कि थर्सडे को नवंबर 2 को उन्हें ed के सामने पेश होना होगा। इसके पहले arvind kejriwal को सीबीआई ने आ, करीब करीब नौ नौ घंटे छप्पन सवाल पूछ के उनसे शराब घोटाला कांड पर पूछताछ की। arvind kejriwal का कहना है कि जितना कुछ मुझे बोलना था मैंने बता दिया। वो इसे राजनीतिक षड्यंत्र का हिस्सा बताते हैं और कहते हैं कि गलत कुछ नहीं हुआ, भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी को समाप्त करना चाहती है। दूसरी ओर जो manish sisodia को बेल मिलनी थी, पहली बार शायद, कम से कम मैंने तो पहली बार सुना कि बेल एप्लीकेशन भी रिजर्व रखी जाती है और जब बेल एप्लीकेशन पे डिसीजन आया तो रिजेक्ट हो गई। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा कि there is a material of evidence which tentatively supports one of the charges under PMLA. कुछ हमारे पास ed ने एविडेंसेस दिए जो टेंटेटिवली दूर दूर से, मतलब करीब करीब manish sisodia पे लगे हुए तमाम चार्जेस में से एक चार्ज को सपोर्ट करता है, इसलिए उनको बेल नहीं दी जाती। उसके पहले जो बात हुई उसमें 2 करोड़ 20 लाख का जो चार्ज था, कोर्ट ने कहा कि ये सीबीआई के ही फाइंडिंग में ये चार्ज नहीं तो ये ed ने कहां से लाया। उन्होंने कहा कि 45 करोड़ गोवा में भेजे, ऐसा आपने आरोप लगाया, उसमें कोई तथ्य दिखाई नहीं देता। हंड्रेड सौ करोड़ का जो शराब घोटाले में ed ने पैसा, मतलब ed का चार्ज है कि आम आदमी पार्टी ने, सिसोदिया ने जो 100 करोड़ का घोटाला किया, उनने कहा कि विवाद, मतलब ये विवाद का विषय है, इसमें भी कोई एविडेंस नहीं है।
उन्होंने कहा कि हम 6-8 महीने का टाइम देते हैं, आप अपना प्रोसीडिंग पूरा करिएगा। इसी के बीच में manish sisodia की कहा कि 2-3 महीने के बाद अब आपको लगता होगा कि ये जबरदस्ती खींच रहे हैं तो आप फिर सुप्रीम कोर्ट आ सकते हैं। लेकिन मैं न्यायपालिका को सैल्यूट करता हूं कि उन्होंने एक टेंटेटिव एविडेंस पे बेल रिजेक्ट की और बाकी बेंच ने इसकी नाजीर लेनी चाहिए, क्योंकि कई जगह बड़े-बड़े घोटाले सामने आने के बाद मात्र एक कमेटी बना के उस पर विचार विमर्श होता है और क्लीन चिट दी जाती है। ये बड़ा अजीब घोटाला है जो manish sisodia को जो ed पूछेगी तो manish sisodia के खिलाफ जो सीबीआई ने इंक्वायरी की उसमें भी जो चार्जशीट, जो चार्जशीट थे ये थे कि जो एक समीर महेंद्रू है जो बड़ा व्यापारी है दारू का, उसके स्टेटमेंट के इर्द गिर्द ये तमाम आरोप घूमते हैं। उसने कहा कि एक विजय नायर करके है जो कम्युनिकेशन हेड है आम आदमी पार्टी का, उसने 2 बार मुलाकात करवाने का प्रयास किया arvind kejriwal की, तो नहीं हो पाई। फिर फेस टाइम पे टेंटेटिव बात हुई, उसमें arvind kejriwal ने यह कहा कि नायर जो है, Vijay Nair is my boy, आप विश्वास रख सकते हो। और फिर आगे की बात हुई। कुल मिला के ये जो शराब घोटाला है, ये जो नई शराब नीति लागू हो गई है, इसमें कुल मिला के 338 करोड़ रुपए का गड़बड़ झाला है, ऐसा सर्वोच्च न्यायालय का मानना है कि दिखता है। लेकिन फिर arvind kejriwal ने नई एक्साइज पॉलिसी में लाइसेंस फी तो 17 करोड़ रुपए रखी थी और कमीशन 5% से 12% बढ़ाया था। ed का कहना है ये कमीशन जो 5 से 12 बढ़ाया, यह उन 14 होलसेलर को पैसा कमाने की, लूटने की खुली छूट थी। और यदि वो चाहते हैं कि कस्टमर को बेनिफिट होता इससे, तो फिर वो प्राइस डाउन the line नीचे दे देनी चाहिए थी। कुल मिला के ये 2 दिन के जो लगातार जो बहस चल रही थी सर्वोच्च न्यायालय में और हम लगातार सुन रहे थे, उससे एक बात तो बड़ी क्लियर है कि इस देश में जो भी ठेके दिए जाते हैं, जो भी काम दिया जाता है, सरकारी काम आवंटन होते हैं, चाहे रोड के ठेके हो, चाहे बिल्डिंग्स के ठेके हो, चाहे पॉलिसीज हो, चाहे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पॉलिसी हो, इन तमाम चीजों में कुछ ना कुछ लोगों को बेनिफिट तो होता है। अब वो जिनको बेनिफिट होता है वो सत्ता में जो पार्टी बैठी है उसको क्या देते हैं, इस पे गौर करने लायक बात है। कल सर्वोच्च न्यायालय में केंद्र सरकार ने एफिडेविट दिया कि पॉलिटिकल पार्टी को मिलने वाला चंदा कौन क्या देता है, इसका ये जानने का अधिकार इस देश की जनता को नहीं है। सारा गड़बड़ झाला यही है कि इलेक्ट्रॉल बॉन्ड आने के बाद अक्सर राजनीतिक दल जो सत्ता में है वो पार्टी फंडिंग इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के थ्रू लेते हैं और यही पूरा पार्टी फंडिंग इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के थ्रू आम आदमी पार्टी को होता तो शायद नई एक्साइज पॉलिसी का गड़बड़ झाला सामने ही नहीं आता। हर राजनीतिक दल जब पॉलिसीज बनाती है, बदलती है, तो कुछ लोगों को फायदा होता है, कुछ लोगों को नुकसान होता है। जिनका नुकसान होता है वो उनमें मीन मेक निकाल कर सामने परोसते हैं और जिनका फायदा होता है वो मार्केट में ये चीजें नहीं आए इसके लिए दबाने का प्रयास करते हैं और ये निरंतर इस देश में चल रहा है। उदाहरण के तौर पे महाराष्ट्र के एमएमआरडी ने डेवलपमेंट चार्जेस, जो मुंबई एयरपोर्ट पे नया डेवलपमेंट होने जा रहा है, उसके डेवलपमेंट चार्जेस एक अध्यादेश निकाल के अडानी सेठ को माफ कर दिए। उससे महाराष्ट्र गवर्नमेंट को करीब करीब 3 से 4 लाख रुपए का, लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, ऐसे मराठी अखबार लगातार लिख रहे हैं। अब सवाल यह है कि एक आदमी को क्यों लाभ दिया जा रहा है? क्या उसने कुछ इलेक्ट्रल बॉन्ड के थ्रू फंडिंग भी की है पार्टियों को? तो ये आम आदमी पार्टी का मसला नहीं, ये देश में विभिन्न जगह पर जो भ्रष्टाचार पनप रहा है उस पर चादर डालने के लिए इलेक्ट्रल बॉन्ड बहुत एक नया तरीका सर, सर राजनीतिक दलों ने निकाला। सर्वोच्च न्यायालय को चाहिए कि पॉलिटिकल फंडिंग ये पब्लिक प्रीव्यू में आए, राजनीतिक दल को कौन कितना चंदा देता है ये सामने आए। तो पिछले 20 साल में हर साल पार्टी को मिलने वाला चंदा देने वाले लोग, उनको दिया जाने वाला काम।
ये पूरी ट्रेल के ट्रेल लोगों के सामने आ सकती है। manish sisodia को बेल ना देना, क्योंकि तमाम चार्जेस को छोड़ के मात्र एक पॉइंट पर टेंटेटिव मटेरियल है, इस बिना पे वो जेल में है। लेकिन कई लोग जिनकी साढ़े चौदह सौ करोड़ रुपए की संपत्ति ed ने जब्त की, ed ने जिनके ऊपर रेड करके बहुत सारा मटेरियल सीज किया, वो लोग भाजपा की सरकार में मंत्री है, उन्हें जेल भी नहीं होती। कुल मिला के क्या ये मामला राजकीय षड्यंत्र है? arvind kejriwal ने गलत किया होगा, एक्साइज पॉलिसी में गलत किया होगा, और मुझे भी लगता है होना चाहिए कुछ ना कुछ गलत, नहीं तो एक्साइज पॉलिसी विड्रॉ नहीं करते। नई एक्साइज पॉलिसी लागू की और बवाल होने पे विड्रॉ कर दिया, इसका मतलब आपको डर लगा कि आप पकड़े गए। यदि आपको लग रहा था कि वो दिल्ली की जनता के लिए ठीक है और इससे रेवेन्यू बढ़ रहा है सरकार का, तो उस पर आप अड़ी रहते, क्योंकि उसको फिर कैंसिल करने का नौबत ही नहीं आती। लागू करके कैंसिल करना ये एक ग्रे एरिया है जहां arvind kejriwal भी नहीं छूटते। लेकिन जब arvind kejriwal की इस्तीफे मांगते हुए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ताओं की मैं बात सुनता हूं, तो arvind kejriwal को तो सिर्फ समन्स किया है, बुलाया है। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि इसमें 338 करोड़ रुपए का गड़बड़ झाला दिखाई देता है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा कि कई आरोप बेबुनियाद है। मात्र सर्वोच्च न्यायालय की इस बात पे यदि फिर इस्तीफे हो जाते हैं तो फिर इस्तीफा, इस्तीफे तो कई मुख्यमंत्रियों के भी होने चाहिए बीजेपी शासित राज्यों में, फिर अजित पवार का भी होना चाहिए, हसन मुशरिफ का भी होना चाहिए, सुनील तटकरे का भी होना चाहिए, छगन भुजबल का भी होना चाहिए। ऐसे कई लोग हैं कि जो भ्रष्टाचार करते हैं, जिसको ed नोटिस देती है, संपत्ति जब्त करती है, फिर वो भाजपा का चोगा पहन के मंत्री बनते हैं। इसलिए kejriwal को इस्तीफा मांगने का नैतिक अधिकार किसी भी राजनीतिक दल को नहीं है, क्योंकि सब हमाम में नंगे हैं। हाँ, लेकिन यदि ये मामला इलेक्शन फंडिंग का है, पॉलिटिकल फंडिंग का है, और यदि 338 करोड़ जैसा कि सर्वोच्च न्यायालय को लगता है इसमें गड़बड़ झाला है, और वो 338 करोड़ में से कुछ पैसा पार्टी फंडिंग के नाम पे रिश्वत के तौर पे यदि आम आदमी पार्टी को मिला है, तो फिर इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स को भी पब्लिक के सामने लाना होगा। सरकार ये नहीं कह सकती कि राजकीय दलों को मिलने वाला पैसा ये जानने का अधिकार आम आदमी को नहीं है, तो फिर ये अधिकार सिर्फ ed और सीबीआई को ही है जो इसमें ढूंढे कि क्यों और कैसा दारू के पॉलिसी में कमाया हुआ पैसा इलेक्शन में लगाया है। कुल मिलाकर 2 तारीख में देखा जाएगा, क्योंकि इनके साथ भी ऐसा ही हुआ था सिसोदिया के साथ। सिसोदिया को जांच पड़ताल के लिए बुलाया था फरवरी 26 को और फिर तु-, तुरंत उन्हें 9 मार्च को लगातार जांच करते रहे, करते रहे और 9 मार्च को उनको अरेस्ट कर लिया था। इस बार भी क्या मुख्यमंत्री को 2 तारीख को बुलाकर 2 से 4 तक पूछताछ जारी कर फिर उनको जेल में डालेंगे? क्या arvind kejriwal की दिवाली जेल से बनेगी? क्या दिल्ली को नया मुख्यमंत्री बनेगा मिलेगा? या arvind kejriwal जेल में रहते हुए भी मुख्यमंत्री पद पे आसीन रहेंगे? ऐसे कई सवाल है जो हमारे भी जहन में, आपके भी जहन में होंगे, लेकिन बहुत जल्द ये मुझे लगता है सामने आएगा और लगातार इस पे जो भी डेवलपमेंट होगी आप तक लाते जाएंगे। आज इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा Ajit Anjum जी का यूट्यूब चैनल।